नमस्कार, विश्व के ऐतिहासिक धरोहर के इस सफ़र में मेरे चैनल study life में मैं आप सभी का वेलकम करती हूँ, जिसमें आज हम मदुरै के बारे में जानेंगे। तो चलिए चलते हैं इस सफ़र में। मदुरै तमिलनाडु राज्य के दक्षिणी भाग में वैगई नदी के तट पर स्थित यह नगर प्राचीन काल में पांड्य राज्य की राजधानी हुआ करती थी। संगम युग में कवियों का एक प्रसिद्ध केंद्र मदुरै था। प्राचीन विवरणों में इसका उल्लेख दक्षिण के भूमध्य सागरी वाणिज्यिक केंद्र के रूप में किया गया है। रोमन साम्राज्य के साथ व्यापार को प्रोत्साहित करने हेतु पांड्य शासक ने रोमन सम्राट सीजर ऑगस्टस के पास एक दूत मंडल भेजा था। 1311 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी ने मदुरै पर आक्रमण कर वहां से बड़ी मात्रा में सामरिक एवं आर्थिक महत्व की चीज़ें हासिल कर दिल्ली लाया। यहाँ का मीनाक्षी मंदिर अपने सौंदर्य एवं वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध है। आशा है आप सभी को यह जानकारी अच्छी लगी होगी। विशेष जानकारी के सफ़र में एक नई जानकारी के साथ पुनः मिलेंगे। तब तक हमें दीजिए विदा। धन्यवाद।